अग्फेन चो हमने एर फ्रायर में बेंगनों को रखखा था पन्दरा मिनट के लिए 200ём के न मेने थन्डा करके उसका छिलका हतारा है और बेंगन भी जाया नहीं हूए और हमारा टाइम भी जाया नहीं होआ नहीं तो एक-एक बेंगन को आग पे करने से काफ़ी टाइम जाय होता था और बेंगन का जो नरम होने का छिलका भी उतारने का इतनी असानी से नहीं उतारता था इसको राम से हमने माइक्रोवेब में किया है आप ओवन में भी कर सकते हैं 15-20 मिनट पे करें और करने के बाद उसको ठंडे पानी में डिप करें ठंडे पानी में डिप करके फिर उसको आप इजली उसका उपर से छिलका उतर जाएगा और बेंगन नरम हो गया है बिल्कुल र तरह मैश हो गया और यह प्याज है प्याज को भी चौप कर लें सबस मिर्चें भी काट लें और अब इसके लिए आपको घीम है बस मसाले को भूनना है नमक में डाल के और इसके बाद बैंगन को मिक्स करें और आपका भरता त्यार